हां तो अब हम Haunted Hotel का अगला पार्ट स्टार्ट करते हैं लेकिन आज मैं जो भी ड्रोइंग बनाऊंगी वह सब वाटर मेलन की स्टाइल में बनाऊंगी तो चलो मैं अपने वाटर मेलन ड्रोइंग बनाती हूं और स्टोरी भी आगे बढ़ाते हैं तो कल हमने देखा था कि क्रैकर शॉप में आग लगाई थी जिससे चोटे-चोटे क्रैकर फूट में स्टू हो गयते और हम वहीं छुपकर बैटे हुए थे और इंतजार करें थे देखें अब क्या होता है थोड़ी देर में एक बहुत बड़ा धमाका हुआ बहुत बड़ा धमाका और चारो और धूआई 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 और हम बिलकुल बेहोश हो गया में कुछ भी याद नहीं क्या हो है और फिर एक एक जब थोड़ी देर के बाद हमारी आखे खुली तो हमने देखा कि हम तो अपने घर में हैं तो मैं दोड़कर अपने बेटे के रूम में गई तो देखा वो भी अपने घर में सो रहा है और मैं भी सो रही थी मैंने उसे हिला कर उठाया तो वह उठा तो इसन हुआ था पर हम अपने घर कैसे बोला आपने हाए हो सकता है कि हम जैश सपना देखे ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है तो मैं ने हाँ ये बात भी रही है ऐसा कैसे हो सकता है कि Kaamें की जैसा सपना देखें, फिर हम ने बहुत तेस डर लगने लगा कि ऐसा कैसे हुआ, हम अपने घर में कैसे आ गए, उस मॉल का क्या हुआ, तो फिर हमने का अब क्या करें, तो हमने सोचा चलो चल के देखते हैं, इस बार हम मॉल के अंदर नहीं जाएंगे, पर हम इस बार उस मॉल वाली जग कि जिए पैस पार ती, घौनार थे कि कि हम मॉल के अंदर ने को से कुछिए कि बन उसके निकले थे ने इस पर कैसे निकले थे यह आमने पथा तो फिर जब मॉल के पास पहुचे तो उमने देखा वहां तो झोई मॉल नहीं है, कोई मॉल है इन आहि नहीं, बस वहां पे ढ़े प्रेट सारी राख पड़ी हुई थी, ब्लैक क्लर की, जैसे वहां पर कुछ जला हो, तो हम उसके थोड़ा सब पास गये, हमने का रही यहां तो कोई भी मौल नहीं है, यहां तो सिफ एक राख पड़ी हुई है, फिर हमने का लेकिन हम इसी मौल में तो बंद थे कल से, तो फि उसके बाद हमने का चलो जो भी हुआ हम तो बच गया है, हम चुप चप से, दीने दीने से वापस आने लगे, तभी वो सिक्योरिटी गाड हमें मिला, जो उस राख के पास ही बैठा हुआ था, उसने बोला, मैं इस मौल का सिक्योरिटी गार हूँ, मैं तुम दोनों को बाह नहीं है, तो वो बोला, वही मौल जिसे तुम दोनों ने कल जला दिया, और वो मौल खत्ब हो गया, पर मैं बच गया हूँ, और मैं भी भी याँका सिक्योरिटी गार्ड हूँ, और तुम दोनों को पकड़ के वापस इस मौल में घुजाँगा, तो मैंने बोला, अब हम न सारे भूत इस राक के अंदर ही मर्ज हो गए हैं लेकिन मैं उस वक्त मॉल के बाहर निकला था किसी काम से इसलिए मैं बच गया लेकिन भूलो मत मैं अभी इस मॉल का सिक्योर्टी गार्ड हूँ और एक भूत हूँ तो मैं इस मॉल को तो फिर से ठीक करके रहूँगा और तु फिर मैंने बोला कि हाँ पर कैसे करोगे अब तो ये मॉल बचा ही नहीं तो उसने बोला कि अगर कोई भी एक बार इस राक में कदम रख देगा तो तो ये ये मॉल फिर से पहले जैसा भूतिया मॉल बन के तयार हो जाएगा और वो जो भी इस राक के अंदर अपना पैर से ये सुनकर हम दोनों बहुत ही डर गये और तुनांत महां से भाग गये